Hi Hello guys कैसे हैं आप सब आज मेरी वीडियो है प्लाजो कटिंग पे आज मैं बताऊंगे आपको कि प्लाजो कैसे कट कर सकते हैं यह हमारा कपड़ा है जो कि मिली एडाइमेटर इससे वनाएंगे हम प्लाजो को कटिंग करने के लिए सबसे पहले लेंगे हम उसकी लंबाई और lexe के और यह हमारे कि चोड़ा कि चोड़ाए लेंगे हम साघ्टेरा इंच are you मुझं जे अधिया मारा कप्रास उसको नीचे का अधिया को होता हैDEN में करेंगंगे इसको यह में पहले मारकर लगा दिया उसी पर पहले मारकर लगा था उसपे लेकर हम उपर लगाएंगे दो दो इंच यानि कि हमारा जो नीचे फोल्ड करेंगे इसको तो उसका हुगा हमारा दो इंच और जो दो इंच हमने लिया था नीचे मोडने के लिए उस पे से हमने निशान लगाया इसका 36 इंच हमारी पूरी लंबाई है और उपर जो हम लास्टिक डालेंगे उसकी हमारी डाई इंच हमने डाई इंच ले लिया उसको यह हमारे लास्टिक डालने के लिए डाई इंच के हमने इसके जो लंबाई चोड़ाई दोनो डाई इंच लिए है और यह लेंगे हमारे कमर का साइज कमर का साइज है हमारा नो इंच यानि 36 इंच तो 36 इंच कम चार इसकी चारते अबना रखे हैं तो हमारा गया नो इंच और यह लेंगे हम आसन और यह लेंगे हमने दो इंच और एक्सटरा इसमें आसन हमारा हो गया ग्यरा इंच आप अपने साइज के अकोर्डिंग इसका आसन ले सकते हैं क्योंकि आपके हिप के अनुशार इसका साइज होगा अब हम इन दोनों निशान को मिला लेंगे क्योंकि बीच में हम एक गोलाई लेनी होगी तो इस तरीके से हम इनको मिलाएंगे और जो मारा ये बीच का निशान होता है ये भी हमें गोलाई से लेना होता है ये में लेना होता है डेड़ इंच पे क्योंकि हमने बगेर साइज लगाया है तो आप इसमें अगर आपको नहीं लगाना आता तो आप डेड़ इंच लगा सकते हैं गया है अगर आपको इसकी स्टिचिंग स्टिखने हैं तो आप कॱमेंट करके बता सकते हैं हम आपको इसकी शिलाइब करके बता दीगे हैं यह हमारी कटिंग हो चुकी आप इस तरी其實 के से कटिंग कर सकते हैं यह तरीका पिल्कुर इजी होता है कटिंग करने का इस तरीके से हमने जो कट लिया था यानि कट लगा दिया जो हमने लास्टिक के लिए कपड़ा लिया था हमारा अक्ष्ट्रा इस तरीके से मोड़ा क्यों कि मैं पता लग जाएगा कि मैं इस तरीके से इसको मोड़ना होगा और यहां से नहीं तो हमारा छोटा बड़ा हो जाएगा और नीचे से भी हम इस तरीके से कट लगाएंगे और कोमेंट करके बताना कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी